बिसम्लाइब रह्माद रहीम, दियर स्टुडेंट्स, हम पढ़ने लिए फर्स्ट यह बालो जी चैप्टर नमर वन जिसका आज हमने लेक्चर नमर टू स्टडी करना है, पिड़ा जी हमने ब्रांचीज के बारे में जिकर कर लिया था, बालो जी की और फिर आज हमने इसका जो टॉपिक है वो स्टडी करना लेक्चर नमर टू है और हमारा टॉपिक का नहीं है जी लेवल ऑफ बालोगिकल और जैशन तो वेटा आज का जो टॉपिक है यह है जी लेवल्ज ओफ बालोगिकल और जैशन लेवल्स ओफ पायलोजिकल ओर्गनाजिशन तो बड़ाजी लेवल्स ओफ पायलोजिकल ओर्गनाजिशन में लेवल्स किस तरह से स्टडी होते हैं तो स्टार्ट करते हैं फॉस्ट ओफ जब हम जिकर करते हैं तो बड़ाजी हम एक्स्प्लेयन करेंगे सबसे पहले सब अटॉमिक लेवल से सब अटॉमिक लेवल राइट आफ्टर सब अटॉमिक लेवल हम देखते अटॉमिक लेवल सब अटॉमिक लेवल के बाद हम बात करते हैं अटॉमिक लेवल की ऑटॉमिक लेवल इसे के लियर नेक्सट वन अटॉमिक लेवल से आगे जो हम जिकर करें लेवल का वो होगा Molecular Level पिटा जी Molecular Level में हम Molecules का दिकर करेंगे और किस लिहाद से कौन-कौन से Molecules Micro and Macro Molecules Micro and Macro Molecules का हम जिकर करेंगे और फिर Micro and Macro Molecules के बाद जो हम अगला नावार स्टेडी करते हैं हम बोलते Organalis and Cell Level Organalis and Cell Level Organalis and Cell Level के बाद हमें पता है कि जब ये एक Cell बन चुका Cell बनने के बाद हम इसकी स्टडी करते हैं Tissue Level की Tissue Tissue Level One by One हम इसके बार्चकर और्वाइजिशन के Level को देख रहे हैं Organalis and Cell Level के बाद Tissue Level है Tissue Level के बाद Next जो Level हम स्टडी करते हैं Organ and Organ System Level Dear Students Organ and Organ System Level After the study of Tissue Level The Organ and Organ System Level Next Level after the Organ Level And Organ System Level This is very important Level That is called Individual Species Individual Level जैनि फर्द Individual को हम बोलते हैं फर्द एक फर्द वाला जो लेवल होगा अब देखें आपको पता हैं के इंडवीजुल लेवल के बाद जिस लेवल का हम मुतालिया करते हैं जिस लेवल पर हम जाकर स्टडी करते हैं पताजी इंडवीजुल लेवल के बाद हम जिकर करते हैं पॉपुलेशन पॉपुलेशन का जिकर करेंगे पॉपुलेशन के बाद जो अगला नेक्स्ट लेवल होगा जिसको हम स्टडी करते हैं इस कम्यूनिटी लेवल कम्यूनिटी लेवल आप्टर दा स्टडी ओफ कम्यूनिटी लेवल हम जिकर करते हैं इको सिस्टम का इको सिस्टम इको सिस्टम का हम जिकर करते हैं और एको सिस्टम के बाद जो आप लोगों की फस्तियर की बालगी की बुक पर मेंचन किया हुआ है अब पायो स्फेर अब बायो स्फेर लेवल अब बेटा जी यह लावस कम्प्लीट हो गए दुबारा देख लें सबाटोमिक लेवल से पिर आतोमिक लेवल मॉलिकुलर लेवल, फिर और्गिनली और सेल लेवल, टिश्यू लेवल, और्गन और्गन सिस्टेम लेवल, फिर इंडिवीजुल एक फर्द, फिर इंडिवीजुल के बाद पॉपुलेशन, फिर कम्यूनिटी और कम्यूनिटी के बाद इको सिस्टेम और इको सिस्टेम के ब सबसे पहले सब अटॉमिक लेवल सब अटॉमिक लेवल इस सब अटॉमिक लेवल पर हम जिकर करते के एटम से पीछे वाला जो लेवल है एटम से पहले वाला जो एक लेवल है वह सब अटॉमिक लेवल इसके बोलते हमें पता है कि एटम किस चीज़ का बना हुआ है जो फंडमेंटल पार्टिकल्स हम बोलते है विसिक जो पार्टिकल्स स्टडी करते है वो है ती मैं यहां पे नाम लिकराब number one is electron number two proton and third one is neutron okay electron, proton and neutrons are the fundamental particles of atoms लिए सुडेंट्स एलेक्ट्रोन प्रोटोन एंड नूट्रोन्स हमने जिकर किया कि एलेक्ट्रोन्स प्रोटोन्स और नूट्रोन्स जो है इनका अगर कॉंबिनेशन देखें तो हमने कह रखा है कि इन तीनों के मिलने से क्या बनता है जी हमने बोला इनके तीनों के मिलने से एटम बनेगा एलेक्ट्रोन प्रोटोन नूट्रोन दीजादा सब अटोमिक लेवल फंडमेंटल पार्टिकल्स और एटम सो वाट इस एटम नव डिसकेस अवाउट आप्टल ना सब्टोमिक लेवल ना अटोमिक लेवल अब क्वेस्चन या आता है कि वाट इस एक्टम तो यहां पे आपको एक्टम के बारे में डेफिनेशन प्रगा हो अब जनरल से बोल दें आप कहनें के स्मालश्ट पार्टिकल आफ एलिमेंट अब बता दें स्मालश्ट पार्टिकल ओफ एलिमेंट आप बता दें जी के छोटे से छोटा मिश्यक ऐलिमेंट का जर्रा जिसको अब अंटम गोलते हैं। अब यहां पेरा एक्टम से लेक्स स्प्वे स्वे हैं वह है मॉलीकुलर लेवल तो बड़ा मॉलीकुलर लेवल का जब हम जिखर करते आप देखें कि मॉलेक्टिवल लेवल पे जब स्टडी करते तो हमें सबसे पेरे मॉलीकुल की डैफिनिशन का पता होना चाहिए हम बोलते molecular level ओके molecular level को पेटा जी सबसे पेले हमने इसकी definition देखनी है what is molecules question जहें में रखना है difference between atom and molecules मैंने बोल दिया के smallest particle of element element का छोटे से छोटा जो जर्रा है उसको कह दिया वो atom है लेकिन molecules की जब definition करते हैं तो आप बोलते के combination of same are different atoms तुड़ा सा फ़रा करते हैं आप बोलते combination of combination of of atoms यानि जब atoms जुड़ेंगे अब इस बात को जैन में रखना है कौन से या तो सेम या भी डिफ्रेंट तो या तो सेम या फिर डिफ्रेंट जब जुड़ेंगे तो वो बनाएंगे जी इस बाएंगे अटो इस बाएंगे अधिजान की अधिसे बता दिया ऑके अब हम जिकर करते के अधिजा कर लेते हमें पता है कि लिविंग बाडी जो है हमारी आप लोगों की बाडी सिक्स्टीन एलिमेंट से मिलकर बनी हुई है मैंने लास्ट टाइम एक्टर में जिकर किया था कि 118 एलिमेंट्स 118 एलिमेंट्स जो के प्रॉडिक्टेबल में मौझूद है 92 एलिमेंट्स नेचर ली हैं बाकी जो है वो प्रिपेर्ड हैं रिवाटरी में या खुद से क्रि आप जानते हैं के वहाय outta बाइी हम अब अगर यहां पर नकाथल में बारे में जिकर कहां कि creeping आैं गहां लोर वाउट वाइट हैं इत्सक्राइब है छहाज था आपको सीव स्कृताई थी असान हम में से मैंने बताया था कि ऐसमें में तक हां था कि अदुछ फिर ऑनिमेंट्स थे हो 16 तो भाइलिमेंट्स में मैंने आपको बताया था सबसे मैंने मैं बोला था मैंने ऑक्सीजन है कि कार्बन है अच फिर नाइट्रोजन है कि ऑक्सिजन की कॉन्टिटी जो मैंने आप ऐा लिए वाए लिए लिए घ्री थीsm orbital किया था। बलकिर यह基本 के साझ जयारा धर आप ही पीर मेडि़ुशन ठीक है इनकी कॉंटिटी भी आपने अप मैंछिन की थी डास्ट मैंने आपको बता राद ऐस इनकी का.. केल्शियम एंड फास्फोर्स यह टोटल छे आलिमेंट्स आपको बताए एक दो तीन चार पांक छे कर आपको यह बात बताई थी कि यह यह वह हैं जो लिविंग और्गैनिजम की बॉड़ी का नाइंटी नाइं परसंट हिस्ता बनाते हैं यह जिकर हो गया अब मैंने सीक्वंस के साथ इसले लिखा कि आपकी भूप पर इसी तरह से मेंचन किया हुआ है तो फिर आपको वैसे ही याद करना पड़ेगा ओके तो सीक्वंस जरूरी है कैल्शियम और फिर फास्फोर्स इस तरह से इनकी परसंटेज मैंने आपको लास्टाइम भी बताई है यह अग्सीजिन की जो परसंबेर हमारी बॉडी में लिविंग और गैंस की मैंने लास्ट अधिकर त्यल्स परसंट हुए मैंने कार्पन का जो जिकर किया एटीन फरसंट अग्रेदियर में चैन परसंट हमने हाइडोजन का झिकर झा था और उसके बाद फिर फ़िए थि तो मेंने नाइट्रोजन बताए थी कैलशियम का मैंने आपको बताया था आपको याद होगा टूपर स्ट वार्संट एंपिंटी त बीट्स मेंसे छे वह अलिमेंट्स हैं जो के भिवारे बोड़ी का 90 9ress before गिसाब अधे यह 9 से जुड़े हुए हैं तो कार्पन ऑक्सीजन है डिफरेंट एलिमेंट है तो देखें कॉम्बिनेशन ऑफ एटम्स सेम भी तो यहां पर मॉलीक्यूल्स के डैफिनेशन बनाएं तो सुरी एक्जाम्पल करें तो एक्जाम्पल में आजाएगा बैठाजी वाटर का यह सारे के सारे यह तरह से लिखने एज टू यह सेम अब्सक्राइब का मजबूआ है यह यहां पर भी यह जिकर करेंगे कि एटम जो है किस तरहां से आपस में जुड़ेंगे एलिमेंट्स के एक्टम आपस में किस बांडिंग के जरीए जुड़ते हैं वह या तो बेटा क्यासी बांडिंग जो है वह कॉबलेट हो सकती है या तो बांडिंग जो है वह आयनिक हो सकती है तो जा तो कॉवलेंट बॉन्डिंग होगी या फिर आयनिक बॉन्डिंग होगी इस इट के लिए तो हमारी बॉड़ी में जो एलिमेंट्स हैं 16 एलिमेंट्स उनमें से मैंने 6 मेंशन कर दिये इनकी परसंटें बता दी यह शौट परसंट भी है और यह एंसी क्यूज भी बनते हैं इसलिए फिर मैं परस्ट मांग बालता हूं कहीं शौट परस्ट आता है बेड़ पर अब यह आपस्पे या तो कोवलेंट के जिड़े होंगे या फिर आइनिक बांड के जरीए नांसफर ऑफ रेक्टर्ण होंगे तो वो या अनिक बांड होगे भी तो डाइफिनेटी कोवलेंट या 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 यिक बांडिंग के जरीकी एक्टम आप उसमें जुड़े होंगे जब यह जुडएंगे तो बिटा चिए बनाएगे ओम और फिटिक्यूलर लेवल इसको इसक कर देते हैं कि टाइप्स ओफ मॉलिक्यूल्स टाइप्स ओफ मॉलिक्यूल्स तो पेटा जी टाइप्स ओफ मॉलिक्यूल्स में दो तरह की टाइप्स हम स्टेडी करेंगे एक हम बताएंगे micromolecules और एक हम बताएंगे macromolecules तो देखे micromolecules और macromolecules और एक दूसरी जो हम study करेंगे that is तो देखें तो मैंने का दो टाइपस है molecules की number one micro molecules number two macro molecules micromolecules और macromolecules अब इसमें भी मजीद देख ले मेटा micro का मतलब होता है small and macro का मतलब होता है large the molecules having low molecular weight micromolecules कहलाएंगे और जो molecules का high molecular weight है यह previous बाते हैं 9 टाइम में पढ़ी हुए आप लोगा ने है वो macromolecules कहलाएगा तो बटा जी definitions the molecules having low molecular weight low molecular weight ऐसे molecules जिनका low molecular weight है वो micromolecules है एक्जामपल में मैं इसकी बता रहा हूँ अग्जामपल मैं आपको बता जी इसकी है बटा जी करवा अटा जी ता जी और पडाइगा सूप्यक्रीजट करणोगी कहले है और दो बूलीकुल्स है। है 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 फिर वेट लेट है इसको अंब बोलते है कि यह रही है अब इसकी जांपल की देख रहे अग्जांपल पेपर पुछी जाए या नहीं पुछी नहीं आपने बतानी है है कि दो इस्की क्वेमीन उप्हार क्रूव कषो कि आप बता दें लीफ्पिड्स आ प्रोटीन है लिफिट या प्रोटीन के भारे में आप बताने यहां कि दॉत है ये डेफिनिशन के लिए एक्जांपल के लिए ये शौर्ट वस्टन आता है वेपर में और अग्जांपल भी बिताना पड़ता है अब इसी टॉपिक की जो आखरी बात है आपके सिलेबस में मेंचन की हुई है लिखी भी हुई है वह कौन सी है कि लेखी आपको है वहां यहां पर में मेंचन कर रहा हूं लिखा हो करें जो मोलिक्यून है यह चाहे वह माइक्रो चाहे मैक्रो एं थो तरह क्यों सकते हैं फृद़ फर्दर इसकी डियंस है लिए जबएइनस फरक्तर इसकी जो डिलियन्स है वो दो है एक को हम स्टडी करते हैं इन और्गैनिक मॉलेक्यूल्स मैं नाम लिख रहा हूं इन और्गैनिक मॉलेक्यूल्स हम लिखते हैं इन और्गैनिक मॉलेक्यूल्स और दूसरा मेंशन करते हैं और्गैनिक मॉलेक्यूल्स और्गैनिक मॉलेक्यूल्स बड़ा जी आपकी किताब पे पेज नुमर फाइव पे यह दोनों बाते निख्यों यह दर्मयान में और और गैनिक मॉलिक्यूल में आपको बता है हम इसको डिटेयर से लेके चलना है और जी और गैनिक मॉलिक्यूल वो मॉलिक्यूल होते हैं जिन में कार्बन और और खेजन के कॉंटेंट्स हैं और गैनिक कैमिस्ट्री इस दा ब्राँच ऑफ केमिस्ट्री विच देल्स इनिद स्टडी ओफ कार्बन हैड्रोजन एंड टेयर तैनिवेटिर्स ब्रैकट में लिखने हैं है और टाइटा जी जो और गैनिक बॉलिक्यूल की गलुकोज के लिए that बैसे नमबर वन पे ऐसे घर दिया वहाई है अब गुलूकोज का जो मॉलीकी यो फार्मूला है मेट्वाइब फार्मूला अब गोर करें और अप्र अप्र निफरेंट एंटम से अप्रणिक टॉट इसमें गूकोस का स्टॉक्चर फार्मूला जो करते हैं आपकी बार जी की जो भूक है इसमें गूकोस का स्टॉक्चर शो किया हुआ है ठीक है तो चैप्टर नमर टू जो के आपका बायोक्रिस्टिक रिलेटिड है इसमें 21 पेज जो है उसके एंड पर लिखी हुई यह डेफिनेशन आप इसका प्रेंड नमर 21 देखें उसके एंड पर आपको यह स्टॉक्चर न रहें है तो दूसरा कार्ड आपन तीस्ट्रा नमर फोर फाइब यह फाइब छे करपन है कि 6 है ओके लैस्ट में 181 है यह यह 2 3456 कि आपने सिक्वर समझ देंब कारवन नमर 3 पे चेंज करनें नहीं बस त्री यहां पर हथ हो जैना है बाकि तूपर हडंशन प्रिए फोर पे है रिटॉक्सल प्रॉक्सल अधी है इस पर एक नजय नजय को एक रिटा कार्बलें गज़ाएंगे दिखाएंगे दर थे लगा लगा देंगे की एस चार पूरी करनी है इदर हाईडोचन एक नीचे है लगा दिया तो चार प्रॉड आप बोदेंगे कार्बन बन वान जो है उस पर तो एक ही एटम है तो चार वालेंसी कैसे पूरी करेंगे तो गोर कीजिए सी डबल बांट ओ और एच डेंजी यह स्ट्रक्चर फार्मूलाफ ग्लुकोज बन गया आप काउंट करें ऑक्सीजन इसमें होगे आप काउंट करें है उसमें परहा है आप काउंट करें कार्बन चेश है यह अब आप इसमें डेखसकतें कार्बन भी हैं जो इस बात को रिप्रेजेंट कर रही है यह और घैखन के यह और चीजिए Mention कियी है अब बेड़ा जिसकी जो दूसरी एक्जामपल मेंचन की है वो है जी अमीन इसिडू दूसरी जामपल जो मेंचन है उसका नाम कही है वेड़ा Amino Acid Amino Acid आपकी किताब पर चैप्टर नमर टू जो है जब आप इसमें दूसरे जैप्टर में जाएंगे तो वहां पर आपको पेज नमर 27 पे बिलकुल धर्मयान में स्टुक्चर नज़र आएगा वह यह लिख रहा हूं मैंने लिख दिया carbon फिर हम लिख दिया एक टू , अलोगिस को hemीस तरह से लिखते हैं carbon फिर हमने लिख दिया करबॉक्षर कारबॉक्सरी ग्रुप ऊके एक टरफ हम लगाने के order निच घ्र और एक तरफ हम इसमें लगाएंगे है एक डू एन आपको बहुत जाएगा यह कार्बॉक्सरी ग्रूप है अलफा कार्बन और यह अमाइलोग ग्रूप इसमें भी देखें कार्पन हर्डुजन और अक्सीजर है यह शो कर रहा कि और कैनी कॉलिक्यूल है कि लिए नेक्स्ट जाबर मेंचन की हुई है बतब एक्सट जाबर है स्थीएषाद इसे न म्यूप है वे फैटी असैंड गिलिसरोल की जाबमी इन की हे तो जांपल की है टो अदो fatty acid और glycerol को जब आप अपने किताब chapter number 2 में जाके देखेंगे तो page number 25 पे दोनों नदर आएंगे आपको आपको page number 25 पे ये दोनों structure नदर आएंगे fatty acid में एक लिखता हूँ फिर एक glycerol लिखता हूँ दोनों का idea हो जाएगा chapter number 2 में explain करेंगे अभी जिर्फ structure बताएंगे थोड़ा साथ यहां पर लिखेंगे प्रेले fatty acid fatty acid है एक fatty acid है ये hydroxyl दूसरा fatty acid है ये hydroxyl तीसरा fatty acid है ये hydroxyl ये biochemistry है बायोकमिस्ट्री में ये चीज़ा study करते हैं ये तीर fatty acid मैंने लिख दिये और आप इसके साथ ना लिख रहा हूँ एक ग्रिस रोल एक देखें प्लस हो कार्बन की चारबसी पूलिक पूरी कर दें और फिर चारबन चारबसी पूरी करेंगे तो क्या है जि मैंने कर दिया या और ये थी fatty acids और ये धी ग्रिस रोल यह ग्लिसरोल मेंशन कर दिया इनमें भी आपको नजर आ रहा है कि यह और गैनिक मॉलीक्यूल्स है अब आपकी बुक पे एक और एक्जाम्पल मेंशन की हुई है जो लास्ट है और गैनिक मॉलीक्यूल्स की गुडूकोज अमाइल एसर्ट एसर्ट के लावा है ओके तो जो नुकलियोटाइड है मैं इसकी इस ट्रक्टर यहां पर शोग करता हूं यहां पर लिक्राइड टाहूं बिटाजी नुकलियोटाइड और आपकी बुक पे मेंशन किया इसकी इसकी अग्जाम्पल्स निक्राइड की तो याद रहे एक्टीपी अडीपी और तो बेटा आपको पता है के निक्रोटाइट में बेसिक चीज है कौन सी है पांच कार्बन है और पेंटो शुगर है और नाइट्रोजीनिस बेस है यहां पे यहां पर आपको एटी पी का एक जैनल फार्मूला नाकर दिखा जेता हूं जिसे आपको आईडिया हो जाएगा की तो इसको थोड़ा सा की ज़ियर करहा हूं यहां पर थीक है यहां पर मैं इसका स्टॉक्चर ड्राउग करूंगा तो यहां पर कॉत कबने हैं एंड़ एटी पीनियर लगे है इस जगा करिंगité श्बश जाल है तो यंद यान लॉंटांप अई ये एटी पी तरक्च्रत बनाने लगा है अब यहां पर आपने मेंशन करनी है एड़ीनी पिटाजी यह एड़ीनी पांच कार्मन वाली शुगर और यहां पर आपने मेंशन करना है अब यह पांच कार्मन वाली शुगर यह बैटा जी अब यहां पर आप लगा देंगे औक सीजन औक सीजन औक सीजन ठीक है जी औक सीजन और यहां पर भी लगा देंगे औक सीजन ठीक है अब आपने इसको मेंशन कर दिया ओके यह फास्ट लग गया फास्ट फॉरी कैसे पांच कार्मन शुगर और एड़ीनी यह बिढ़ा जी तीन चीज़े इसमें लग गई तो क्या आपको उसमें समझ आया क कि अनीव का अरे पांच कार ममानी शुगर अगर तो एट राइबो शुगर है अगर आरन्य तो राइबो शुगर ही रहने देंगे आप ऐसे स्टड़ी और अगर यह अभर यह झळी यह है तो फिर आप बोलते डी और आप टे याउक्सी डाइबो न्यूक्ली कैसे है तो र